समाज के लोग अब दुबारा से गुलामी स्वीकार करने के लिए तयार नहीं हैं एक मंत्री की कुर्सी तो बहुत छोटी होती है एक नहीं हजारों मंत्री की कुर्सी कुर्बान है या तक कि अपना जीवन बावा साहिब के मिशन और मुमेंट के लिए अपने समाज के हक और अधिकार के लिए कुर्बान है अपने समाज के हक अधिकार क्यों सुरक्सित करने के लिए अब एक वकील के तोर पे सुप्रिम कोर्ट हाई कोर्ट में भी लडूँगा और दिल्ली की विदान सवा में मेलने के लाते भी लडूँगा तो एक बाबा साहिब का सिपाई होने के नाते समाज की लड़ाई को रोड़ पे संसत के सामने भी लड़ूँगा इसकी सरकार ने और राज्य सरकारों ने मिलकर हायर एजुकेशन को इतना महंगा कर दिया कि जो एजुकेशन हिंदू धर्म सास्त्रों की वज़े से मनुस्मर्ती की वज़े से जिस एजुकेशन से देश के दलिक पिछडे आदिवासी लगबग साड़े तीन हजार साल तक जिससे वंचित रखा गया व्यपार से वंचित रखा गया संपत्ती से वंचित रखा गया और डॉक्टर बाबा साब अम्बेटकर जी ने अकेले अपने चार-चार बच्चे और पत्नी को कुर्बान करके उस लड़ाई को अपने भुद्धी और विवेक से अपनी काबिये से लड़के साड़े तीन अगार साल की हमारी गुलामियों को तोड़कर हमारे पढ़ाई लिखाई के रास्ते व्यपार के रास्ते और संपत्ती के रास्ते खोलकर हमारे लोगों के आगे बढ़ने का विकास का रास्ता खोल दिया अगर हम इसी तरह जातियों में बटे रहे तो ये 30% भी आने वाले 10-15 सालों में छिन जाएगा आप लोग वक्त की नजाकत को नहीं समझ रहे आप लोग सरकारों की साजिस को नहीं समझ रहे और जो व्यक्ति बिमारी का कारण समझे बिना इलाज करता है वो व्यक्ति कभी ठीक नहीं हो सकता ये बिल्कुल उसी तरीके से है कि जिस कारण से बिमारी पैदा हुई है हम लोग उसी कारण को जिन्दा रखे हुए है पूस्ताओं क्या तुम लोगों ने जातिया छोड़ दी या अभी भी जाती में बने हुए हो तो वो कहते हमने जाती नहीं छोड़ी हम जाती में बने हुए है आप जातियों को जिन्दा रखे हो अपने बच्चों की साधी करने के लिए जब लड़का या लड़की ढूंडते हो तो अपनी जाती ढूंडते हो तो भई फिर बिमारी से चुटकारा कम मिलेगा तो डॉक्टर बाबा से बंबिटकर सारी बिमारियों का निराकर्ण करने के लिए इलाज करने के लिए हम सब को बुद्ध का धंब दे कर गए लेकिन हम सब ने डॉक्टर बाबा से बंबिटकर की बात को नहीं माना हमने तथाकित बुद्ध के धंब को नहीं अपनाया और अगर अपनाने का नातक भी किया तो अपने आचर्ण में नहीं उतारा हमने धंब में आने के बाद भी चातियों को जिन्दा रखा और आज भी साधी करते वेक्त अपनी चाती ढूण रहे हैं तो भही बिमारी का फिर कोई समाधान होने वाला नहीं है और यह जो दिक्षा का प्रोग्राम होता है जिसमें यह 22 प्रतिग्याई दोहराई जाती है 22 प्रतिग्या तो व्यक्ति जब बुद्ध के धम में आकर मैंने दिक्षा ली और बाबा साहिब की दिवही 22 प्रतिग्याई ग्रहन की लेकिन यह रोज ग्रहन करने की चीज़ नहीं है जब कोई व्यक्ति बौद बनता है तब वो 22 प्रतिग्याई ग्रहन करता है जब आप उसे रोज रोज दोराओगे तो उसकी वैल्यू कम हो जाएगी हमें आज इस बात को समझना पड़ेगा कि यह 22 प्रतिग्याई सारी बिमारियों का इलाज करने वाली है अगर पूरे भारत के मौनलिवासी वंचित दलिकादिवासी पिछड़े बर्क के लोग जिनका हजारों साल से सोशन हुआ है जिनोंने अब पढ़ाई नहीं अब परिसले तैयार नहीं हो चुकि हमारे पूर्वज बहुत थे समराट असोग के टाइम पर मैनमार से लेके काबुल कंदार तक इरान तक पूरा भारत बहुत में कल को अगर उसकी यारदास्त वापस आ जाए उसे अपने घर का रास्ता याद आ जाए तो वेक्ति अपने घर वापस जाएगा या नहीं जाएगा जाएगा ना तो भाई जब हमें पता चल गया हमारे पूर्वज बहुत थे हमारे पुर्खे बहुत थे तो जब जागो तब सवेरा जब आपको पता लग जाए हमारे पूर्वज बहुत तभी आपको अपने घर में वापस आ जाना चाहिए तो घर में वापस आना आज के लोग अब दुबारा से गुलामी स्वीकार करने के लिए तयार नहीं है एक मंत्री की कुर्सी तो बहुत छोटी होती है एक नहीं हजारों मंत्री की कुर्सी कुर्बान है या तक कि अपना जीवन बावा साहिब के मिशन और मुमेंट के लिए अपने समाज के हक और अधिकार के लिए कुर्बान है हम अपने समाज की लडाई को लड़ेंगे पूरी मानदारी से भुद्धी और विवेक से लड़ेंगे काबियत से लड़ेंगे अपने समाज के हक अधिकार क्यों सुरक्सित करने के लिए बैक वकील के तोर पे सुप्रिम कोर्ट हाई कोर्ट में भी लड़ूंगा और दिल्ली की विदान सवा में मेले के नाते भी लड़ूंगा तो एक बाबा साहिब का सिपाई होने के नाते समाज की लड़ाई को रोड़ पे संसत के सामने भी लड़ूँगा एक बार हाथ उठा कर दोनों हाथ खड़े करके जो लोग बाबा साहिब के सपने को साकार करना चाते हैं जो लोग डॉक्टर बाबा साथ के सपने को भारत को बौदे में बनाने का सपना, भारत को फिर से उसी तरह का गोरो जो समराट असोक के टाइम पर था, वो गोरो देना चाहते हैं, और जो नहीं चाहते कि उनके बच्चे फिर से गुलाम बने, एक बार दोनों हाँच उठा के नारह लगाएंगे, जय भीम, जय भीम, जय भीम, नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिस है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं, तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए, रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं, नेश खबर को शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें.